Hello my dear student, welcome back to my channel Alim maths blog. So my dear student, इस वीडियो के माध्यम से तुम लोगों को बताऊंगा इस टाइप simultaneous linear equation को कैसे सॉल्व करना चाहिए। तो यहाँ पर देखो इक्वेशन क्या है, यहाँ पर देखो ten divided by x plus y plus two by x minus y is equal to four. और यहाँ पर इस इक्वेशन में देखो यहाँ पर fifteen divided by x plus y minus five by x minus y is equal to minus two. ठीक है, ये दो इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए तुमको एलिमिनेटिंग का प्रोसेस अप्लाई करके आज बहुत इजी से दिखाएंगे। ठीक है, तो my dear student यहाँ पर देखो x माइनस वाई, यहाँ पर भी x माइनस वाई। ठीक है, तो यहाँ पर देखो टू, यहाँ पर फाइव, तो तुमको क्या करना चाहिए, यहाँ पर तुमको टू को फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ पर फाइव को टू से मल्टीप्लाई करो। तो फाइव को टू से मल्टीप्लाई करने से क्या होगा, टेन मिलेगा। यहाँ पर टू को फाइव से मल्टीप्लाई करने से टेन मिलेगा। तो इसलिए बोथ इक्वेशन को क्या करना चाहिए, इस इक्वेशन को तुमको क्या करना चाहिए, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करो। तो फाइव के साथ टू को मल्टीप्लाई करने से क्या टेन मिलेगा, और यहाँ पर देखो टू के साथ फाइव को मल्टीप्लाई करने से टेन मिलेगा, तो बोथ सेम हो जाएगा। तो my dear student इसको फाइव से मल्टीप्लाई करने से क्या हो जाएगा my dear student, यहाँ पर हो जाएगा fifty divided by x plus y, x plus y ये तुमको सेम लिखना है, सिर्फ तुमको फाइव के साथ टेन को मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करना है, मतलब फिफ्टी होगा। यहाँ पर प्लस लिखना है, फाइव टू या टेन, यहाँ पर टेन लिखना है। ठीक है, divided by x minus y is equal to क्या होगा, फाइव फोर जा कितना होगा, ट्वेंटी। My dear student यहाँ पर ट्वेंटी लिखना है और ये टू के साथ इसको मल्टीप्लाई करो तो हो जाएगा थर्टी, और फिर से तुमको सेम कॉपी करना चाहिए, एक्स प्लस वाई लिखना है, माइनस यहाँ पर देखो टू से मल्टीप्लाई करो, टू फाइव या टेन, मतलब यहाँ पर हो जाएगा ten by x minus y is equal to क्या होगा, टू टू जा फोर, मतलब यहाँ पर हो जाएगा माइनस फोर। उसके बाद तुमको क्या करना चाहिए, ऐड कर देना चाहिए। ठीक है, तुमको क्या करना है, ऐड। तो इसको यहाँ पर देखो प्लस साइन है, यहाँ पर माइनस, लेकिन यहाँ पर देखो same term ten by x minus y, ten by x minus y, यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस, तो ऐड करने से क्या हो जाएगा, ये रिमूव हो जाएगा, मतलब कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखो डिनोमिनेटर में क्या है, x प्लस वाई, यहाँ पर भी x प्लस वाई, इसलिए तुमको क्या करना चाहिए, सिर्फ तुमको ये दोनों नंबर को प्लस कर दो। ठीक है, तो प्लस करने से क्या होगा, एट्टी, और यहाँ पर देखो x प्लस वाई तुमको लिखना है, is equal to क्या होगा, plus twenty minus four, add करने से क्या होगा सिक्सटीन, तो यहाँ पर तुमको सिक्सटीन लिखना है। ठीक है, यहाँ पर सिक्सटीन बाई वन, डिनोमिनेटर का प्लेस में कोई भी नंबर नहीं है, इसलिए तुमको वन लेना है। तो इसको तुमको रेसिप्रोकल फॉर्म में लिखना है, x plus y divided by eighty, और यहाँ पर तुमको वन बाई सिक्सटीन लिखना है। ठीक है, तो उसके बाद तुमको क्या करना चाहिए, यहाँ पर देखो x plus y is equal to क्या होगा, 80 को लेफ्ट साइड से राइट साइड में ट्रांसफर करना है, मतलब यहाँ पर हो जाएगा डिवीजन फॉर्म है, इसलिए तुमको क्या होगा मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो इसको काटने से क्या होगा, फाइव मिलेगा। तो मतलब x प्लस वाई का वैल्यू कितना होगा, फाइव, ठीक है। इस x प्लस वाई का वैल्यू यहाँ पर तुमको पुट करना है इक्वेशन वन और टू, ठीक है। एक इक्वेशन में तुमको पुट करना है, उसके बाद तुमको तो x प्लस वाई का वैल्यू यहाँ पर पुट करने से क्या हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हो जाएगा टेन डिवाइडेड बाई फाइव, ठीक है, प्लस यहाँ पर सेम तुमको कॉपी करना है two by x minus y is equal to four. तो उसके बाद क्या है, इसको कैलकुलेट करने से क्या मिलेगा, टू मिलेगा। तो टू को लेफ्ट साइड से राइट साइड में ट्रांसपोज करने से क्या हो जाएगा, two by x minus y is equal to four minus two. तो हो जाएगा क्या मिलेगा, two divided by x minus y is equal to two. फिर से तुमको क्या करना चाहिए, बोथ साइड को रेसिप्रोकल फॉर्म में लिखना है। X माइनस वाई को टू का प्लेस में लिखना है और टू को x माइनस वाई का प्लेस में लिखना है। राइट साइड में, राइट साइड को भी सेम करना चाहिए, वन को टू का प्लेस में और टू को वन का प्लेस में। मतलब यहाँ पर देखो माय डियर स्टूडेंट, तो ये टू टू कैंसिल हो जाएगा, तो x माइनस वाई का वैल्यू कितना है, वन। तो दो इक्वेशन मिल गया, ठीक है। तो इजी से एक्स और एक्स और वाई का वैल्यू मिल जाएगा my dear student. X plus y का वैल्यू कितना है, फाइव, ठीक है, और x माइनस वाई का वैल्यू कितना है, वन। x प्लस वाई का वैल्यू फाइव, x माइनस वाई का वैल्यू वन मिला है। ये दोनों इक्वेशन को फिर से तुमको एलिमिनेटिंग प्रोसेस, एलिमिनेटिंग मेथड तुमको अप्लाई करना चाहिए। तो y का कोएफिशिएंट में कितना है, सेम है, यहाँ पर कोई भी नंबर मत, नहीं, मतलब यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी वन है, तो, तो यहाँ पर देखो प्लस, यहाँ पर माइनस, तो इसको फिर से तुमको ऐड कर दो। ऐड करने से क्या होगा, plus y minus y cancel हो जाएगा। तो एक्स एक्स प्लस करने से क्या हो जाएगा, टू एक्स, और फाइव और वन को प्लस करो तो सिक्स मिलेगा। तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा my dear student six by two, मतलब थ्री। तो एक्स का वैल्यू कितना हुआ, थ्री मिला, ठीक है। इस वैल्यू फिर से तुमको इस इक्वेशन में पुट कर दो। तो इस इक्वेशन में पुट करने से क्या होगा, इस इक्वेशन का तुमको लिखो नंबर थ्री और इस इक्वेशन को लिखो फोर, ठीक है। तो इक्वेशन थ्री से थ्री में एक्स का वैल्यू पुट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा my dear student from three x minus y is equal to one, तो एक्स का वैल्यू कितना है, थ्री, तो यहाँ पर थ्री लिखना है, three minus y is equal to one, तो वाई का वैल्यू हो जाएगा माय डियर स्टूडेंट, तो माइनस यहाँ पर हो जाएगा माइनस थ्री होगा, तो माइनस वन Minus y is equal to कितना होगा, minus two, minus y is equal to minus two, minus minus cancel करने से मिलेगा टू। तो एक्स का वैल्यू कितना हुआ थ्री, वाई का value two. My dear student, so if you like this video and if you like this trick, so please support me and subscribe my channel. Thank you, bye bye.